ओके ओके सो इस हफ्ते के स्मैकडाउन हाईलाइटेड के नीले नीले एपिसोड में आप सभी का स्वागत है। सो इस हफ्ते का स्मैकडाउन बड़ा ही इंटरेस्टिंग रहा, जहां सोलो सिकोआ ने आखिरकार अपने असली रंग दिखाना शुरू कर दिए कि he just not a side kick of Roman Reigns, वो अपने खुद के डिसीजंस खुद भी ले सकता है। उसी के साथ साथ इस हफ्ते के रॉ की तरह स्मैकडाउन के अंदर भी दो नए टाइटल्स को अनाउंस कर दिया गया। सभी के ऊपर एकदम मस्त मस्का बात करेंगे तो फिर आराम से एकदम हेडफोन वगैरह लगा के बैठ जाओ। तो इस हफ्ते के स्मैकडाउन की शुरुआत हुई AJ Styles versus LA Knight के मैच से, जहां जैसा कि जो भी इन दोनों में से जीतेगा वो कोडी रोड्स को चैलेंज करेगा इन बैकलैश, जो कि आज से ठीक दो हफ्ते बाद होने वाला है। जहां वैसे देखा जाए तो मुझे पर्सनली अंदर से ही ऐसा लग रहा था कि यहाँ पर एजे बाजी मार जाएगा, क्योंकि भले ही एलए नाइट एक काफी भारी भरकम पोटेंशियल वाला बंदा है, उसके मूव्स भी काफी ज्यादा ऑडियंस को इंटीग्रेट करते हैं, मगर एजे स्टाइल्स वो एक शाना बंदा है, उसे अच्छे से पता है कि सामने वाले की गोटी कैसे दबाए। और ठीक यहाँ पर भी जैसे ही रेफरी का ध्यान थोड़ा सा इधर उधर हुआ नहीं कि उसने एलए नाइट की आंखों में अपनी उंगलियां घुसेड़ दी और अपना फिनोमिनल फोरआर्म देके मामले को खत्म करवा दिया। यानी कि अब बैकलैश के अंदर होगी AJ Styles versus Cody Rhodes की फाइट फॉर अनडिस्प्यूटेड टाइटल, जिसके ऑफिशियल कॉन्ट्रैक्ट को ये दोनों अगले हफ्ते के स्मैकडाउन में साइन करेंगे। खैर उसके बाद हमें देखने मिला सोलो सिकोआ, जिसका डरते डरते हुए पॉल हेमन इंतजार कर रहा था। और यहाँ पर नोटिस करना, अभी तक सोलो सिकोआ हमें कहीं ना कहीं एक तरीके की शेडो में चलते हुए दिख रहा था, पर जब से रेसलमेनिया हुई है तब से हमें इसकी हरकतों में ह्यूज चेंजेस देखने मिले हैं। और भाई ने छूटते ही पहला सवाल पॉल हेमन से यही किया कि केविन ओवंस कहाँ है, अगर वो यही कही है तो ढूंढो उसे। यानी कि केविन ओवंस के साथ इनका आज कुछ ना कुछ तो तहलका ऑमलेट पकेगा, ये समझ में आ रहा था। खैर उसके बाद हमें देखने मिला स्मैकडाउन का चीफ निक ओल्डस, जिसने ट्रिपल एच को बुलाया हुआ था। और ठीक रॉ की तरह यहाँ पर भी अपना एज भाई साहब आया और उसने निक और एडम को अप्रिशिएट किया। ऑडियंस की ओर से रेसलमेनिया को मिले ह्यूज रिस्पॉन्स को भी उसने सेलिब्रेट किया और अनाउंस कर दिए दो नए टैग टीम टाइटल्स, जिसे लेने के लिए निक ने अरीना में इन्वाइट किया ओसेन और ग्रीन वॉलर को। जाटिक आर ट्रूथ की तरह यहाँ पर भी इन दोनों ने ट्रिपल एच के साथ थोड़ी बहुत बकचोदी की, थोड़ा बहुत हंसी का भी माहौल बना, लेकिन दोनों ने कहीं ना कहीं ट्रिपल एच की इंसल्ट भी कर दी, जो कि निक ओल्डस को बिल्कुल भी पसंद नहीं आया। और उसने वहीं पर उनके खिलाफ आने वाले नंबर वन कंटेंडर की फाइट शुरू कर दी, जो हुई New Cass Republic versus Authors of Pain versus Angel Garza Humberto Carrillo के बीच। हालांकि यहाँ पर अगर वन टू वन देखा जाए तो फिर ऑथर्स ऑफ पेन इन सभी बंदों में से काफी ज्यादा पोटेंशियल वाली टैग टीम नजर आती है, पर बाकी तीन टीमों ने मिलकर इन्हें जो भाई रगड़ा है, इन्हें कभी मैच के अंदर बने रहने का मौका ही नहीं दिया। हालांकि मैच देखने में काफी ज्यादा एंटरटेनिंग रहा। ऑब्वियसली यार अगर दो दो चार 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 आठ बंदे अगर रिंग के अंदर लड़ रहे हैं तो फिर मजा तो आएगा ही ना। खैर मेरे हिसाब से तो यहाँ पर ऑथर्स ऑफ पेन को ही जीतना चाहिए था, लेकिन यहाँ पर बाजी ले गए स्ट्रीट प्रोफेस। लेकिन उसके बाद हमें बैक स्टेज देखने मिला सोलो सिकोआ, जो केविन ओवंस को ढूंढने के लिए निकल पड़ा था। लेकिन यहाँ पर पॉल हेमन कहीं ना कहीं अपनी ओर से मामले को ठंडा करने की कोशिश कर रहा था कि नहीं मिला भाई, यहाँ पर वो भटक रहा होगा यही कहीं पर, तू स्प्राइट पी चिल रख। मगर सोलो सिकोआ भाई आज कुछ अलग ही मूड में था। उसने पॉल हेमन को कहा आर यू डन, अब चुप हो जा, चल स्टेज के ऊपर। और दोनों ने वहां से अरीना में एंट्री भी ली, जहां पॉल हेमन बता रहा होता है कि ब्लड लाइन अभी कहां पर है, एक्चुअली अंदर पॉलिटिक्स क्या चल रही है। लेकिन वही पूरी ऑडियंस रोमन के नाम की हूटिंग शुरू कर देती है कि भाई हमें रोमन चाहिए, रोमन चाहिए, जिसे सुनकर कहीं ना कहीं पॉल भी इमोशनल हो चुका था। लेकिन जैसे ही कुछ वो रोमन को लेकर आगे बोल पाता तभी सोलो ने उसके हाथों से माइक छीन लिया, जिसका साफ साफ मतलब भाई यही निकलता है कि सोलो सिकोआ अब खुद को एज ए ट्राइबल चीफ समझ रहा है। लोग भी वहां पर सोलो सक्स सोलो सक्स के नारे लगा रहे होते हैं। लेकिन तभी एंट्रेंस पे हमें दिखाया जाता है केविन ओवंस, जिसके सर से खून बह रहा होता है, जो कि ये काम और कोई नहीं बल्कि टामा टोंगा का ही होता है। हालांकि उस हालत में भी केविन ओवंस उन दोनों को मारने की कोशिश करता है, लेकिन भाई टामा टोंगा उसे हम जितना समझ रहे थे वो उससे कहीं ज्यादा अग्रेसिव रेसलर है। वहां माहौल को शांत करने के लिए निक भी आया, बाउंसर भी आ गए, लेकिन टामा टोंगा दूसरी ओर से चेयर लेने के लिए निकल जाता है। जैसे तैसे सोलो सिकोआ उसे ही शांत करवाता है। लेकिन इस सारी बसड़ से निक ओल्डस बिल्कुल भी खुश नहीं था। उसने पॉल हेमन को पार्किंग में दिखाया कि कैसे टामा टोंगा ने केविन ओवंस की कार को टक्कर मारी है और ऐसी चीजों को अब वो सहन नहीं करेगा, ये ब्लड लाइन अच्छे से समझ ले। अब हालांकि यहाँ पर साफ साफ देखने मिल रहा है कि पॉल हेमन इन सारी चीजों से खुद भी खुश नहीं है, वो तो बस डर की वजह से इन सब का साथ दे रहा है। फिर आगे इस ब्लड लाइन के मामले को लेकर क्या होता है ये देखना इंटरेस्टिंग ही होगा। लेकिन नेक्स्ट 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 उसके बाद एक ऐसा मैच हुआ जिसे देखने के लिए ना ही मैं इंटरेस्टेड था ना ही सुनने के लिए आप इंटरेस्टेड होंगे। कार्लेटो वर्सेस एस्कोबार, एस्कोबार यहाँ पर जीत गया। ये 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 आगे चलते हैं। आज का मेन शोडाउन था नायोमी वर्सेस बेली के बीच for the women's world championship, जो कि यार ये भी मेरे लिए कुछ खास नहीं रहा। बेली की नी इंजरी अभी भी है, ये साफ साफ दिखाई दे रहा था। पिंकी वाली टिफी बीच में घुस गई, पर एक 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 मिनट, अबे ये क्या कर रही है, अजीब है यार ये लोग भी। खैर टिफी ने तीसरी रोप से जंप किया एंड दोनों को पछाड़ के इस हफ्ते का स्मैकडाउन खत्म हो गया। And that's the video guys. खैर आपके इस हफ्ते के स्मैकडाउन को लेकर क्या विचार है कमेंट्स में जरूर शेयर कर देना। वीडियो अच्छा लगा हो तो फिर वीडियो को लाइक शेयर और चैनल को भी सब्सक्राइब जरूर कर देना। मैं मिलता हूं आपको ऐसे ही ब्रांड न्यू वीडियो के साथ, तब तक के लिए हास्ताला वीस्ता।